दोस्तों नमस्कार, आप सभी का स्वागत है dehradun study point पे। और हिंदी स्वर और व्यंजन पार्ट से दोस्तों 50 एमसीक्यूज का एक MOCK TEST यहाँ पर है। इस वीडियो में दोस्तों जो आपके सिलेबस में है, कनिष्ठ सहायक के सिलेबस में जो ये पार्ट है ना, स्वर व्यंजन, स्वर और व्यंजन वर्णों का वर्गीकरण, इस टॉपिक से 50 एमसीक्यूज का एक MOCK TEST है। तो यहाँ पर दोस्तों 50 एमसीक्यूज का MOCK TEST हम डिस्कस करने वाले हैं। कंप्लीट इन 50 क्वेश्चन को अटेंड कीजिएगा और बाद में वीडियो के कमेंट बॉक्स में अपने जो आंसर है राइट कितने हुए उन्हें वीडियो के कमेंट बॉक्स में भी लिखिएगा। तो क्वेश्चन नंबर 301 से डिस्कस करते हैं और 350 तक चलेंगे। देखिए पहला क्वेश्चन है, पूछा गया है यहां पर हिंदी वर्णमाला में मूल वर्णों की संख्या कितनी है। देखिए हिंदी वर्णमाला में मूल वर्णों की जो संख्या है वो कितनी है, तो राइट आंसर है दोस्तों ऑप्शन ए यानी 44 यहां पर है। देखिए अगर हम मूल वर्ण की बात करते हैं तो 11 स्वर होते हैं और यहीं पर बात करें तो 33 व्यंजन होते हैं, मूल व्यंजन, और टोटल मिलाकर 44 यहां पर राइट आंसर है। क्वेश्चन नंबर 302 पूछा गया है हिंदी में लेखन के आधार पर कितने वर्ण हैं, और यहीं पर इसे ऐसा पूछ लिया जाए कि हिंदी में कुल कितने वर्ण हैं, तब भी आपका आंसर यही होगा और राइट आंसर है ऑप्शन नंबर बी 52 यहां पर सही है। देखिए अगर हम बात करते हैं तो 13 स्वर है, 35 व्यंजन है और 4 यहां पर संयुक्त व्यंजन है, तो टोटल मिलाकर यहां पर 52 लेखन के आधार पर या हिंदी में कुल वर्णों के आधार पर ये वर्ण होते हैं। चलेंगे अगले क्वेश्चन पे और पूछा गया है निम्न में से ह्रस्व या मूल स्वर कौन सा नहीं है। तो देखिए दोस्तों मूल स्वर कौन सा नहीं है, ह्रस्व या मूल स्वर कौन सा नहीं है, तो राइट आंसर है यहां पर ऑप्शन नंबर ए, आ यहां पर सही नहीं है दोस्तों। देखिए मूल स्वर 4 होते हैं, आ, ई, उ और री, आ, ई, उ और री, तो ये होते हैं मूल चार वर्ण, चार स्वर होते हैं ये, और यहां पर इसका राइट आंसर भी मिल गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं, क्वेश्चन नंबर 304। देखिए पूछा गया है दीर्घ स्वरों की कुल संख्या कितनी होती है। दीर्घ स्वरों की कुल संख्या कितनी होती है, स्वर और व्यंजन वाला चैप्टर है दोस्तों। मूल स्वर यहां पर पूछा है कि दीर्घ स्वरों की कुल संख्या कितनी होती है। राइट आंसर है ऑप्शन नंबर बी 7 होती है। 4 तो आपने यहां पर देख लिए जो ह्रस्व मूल स्वर है, और बाकी जो यहां पर 7 आते हैं वो दीर्घ स्वर के अंतर्गत आते हैं। तो यहां पर दोस्तों ये दीर्घ स्वर हो गए हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 305, संयुक्त व्यंजन में सही रूप नहीं लिखा गया है। देखिए यहां पर संयुक्त व्यंजन है रूप और कौन सा सही नहीं लिखा गया है ये आपको देखना है। तो क्वेश्चन नंबर 305, शा की बात करते हैं क और शा से, त्रा की बात करते हैं त और रा से, ज की बात करते हैं या की बात करते हैं ज्ञा की बात करते हैं तो ज और या से, और श की बात करते हैं तो श और रा से। तो राइट आंसर है ऑप्शन नंबर सी। जी हाँ दोस्तों, यहां पर जो ज्ञा होता है इसे ऐसा नहीं लिखा जाता है, इसे लिखा जाता है दोस्तों ज, और यहीं पर बात करें देखिए यहां पर इसे चलते हैं, देखिए ज और यहां पर इसे लिखेंगे जा और धन यहां पर लिखेंगे या। तो ये दोस्तों यहां पर इसका सही होता है। चलेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन पे। क्वेश्चन नंबर यहां पर पूछा गया है 306। पूछा गया है कि अयोगवाह वर्णों की संख्या कितनी होती है? तो अयोगवाह जो वर्ण है इनकी संख्या कितनी होती है? राइट आंसर है दो। जी हां दोस्तों, एक होता है अंक और एक होता है आह, ये दो वर्ण होते हैं अयोगवाह। चलेंगे अगले क्वेश्चन पे। क्वेश्चन नंबर यहां पर है 307। देखिए यहां पर ये आंसर है विसर्ग और अनुस्वार, इन्हें क्या कहते हैं? अयोगवाह कहते हैं। क्वेश्चन नंबर 307 से लेकर 309 तक वर्णमाला कहते हैं किसे? देखिए वर्णमाला कहते हैं किसे? शब्दों के समूह को, वर्णों के समूह के, वर्णों के व्यवस्थित समूह को। तो जी हां, ऑप्शन डी यहां पे सही है, वर्णों के व्यवस्थित समूह को। क्वेश्चन नंबर 308 है, होंठों की स्थिति के आधार पर स्वरों के कितनों भागों में बांटा गया है? देखिए होंठों की स्थिति के आधार पर जो स्वर है इन्हें कितने भागों में बांटा गया है? क्वेश्चन नंबर 308 सही आंसर है यहां पर ऑप्शन नंबर सी। यहां पर देखिए दोस्तों, सॉरी यहां पर ऑप्शन नंबर ए यहां पे सही होगा, दो होता है। और दो कौन सा होता है? एक आवृतमुखी होता है दोस्तों और एक वृत्तमुखी होता है। देखिए एक वृत्तमुखी और एक आवृतमुखी। वृत्तमुखी की बात करते हैं तो उ, उ, अ, औ और अ, तो ये आते हैं विवृत वृत्तमुखी के अंतर्गत। वृत्त मतलब गोला, गोला मुखी के अंतर्गत, और अवृत्त यानी जहां पर वह गोला नहीं बनता है, गोल नहीं बनता है, अ आ ई ई ए आई, तो ये आते हैं अवृत्तमुखी के अंतर्गत। क्वेश्चन नंबर 309 है, पूछा गया है जिन स्वरों के उच्चारण में हवा मुख और नाक दोनों के माध्यम से बाहर आ जाती है उसे कहते हैं, क्या उसे कहते हैं? ये यहां पर देखना है। मुख और नाक दोनों के माध्यम से बाहर आ जाती है। तो दोस्तों इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर बी, अनुनासिक कहते हैं। और जहां पर केवल मुख के माध्यम से हवा बाहर आए तो उसे हम निर्नासिक भी कहते हैं। तो अनुनासिक में मुख और नाक दोनों के माध्यम से हवा बाहर आती है। चलेंगे अगले क्वेश्चन पे, 310 से लेकर 312। स्वर यंत्र मुखी व्यंजन कौन सा है? इसे ही दोस्तों काकल्य वर्ण कहते हैं और राइट आंसर है इसका ऑप्शन नंबर बी। जी हाँ, हाँ यहां पर सही है। चलेंगे अगले क्वेश्चन पे, 311 है और पूछा गया है कि निम्न में से अल्प प्राण व्यंजन कौन सा नहीं है? तो देखिए दोस्तों अल्प प्राण व्यंजन पूछा है कि अल्प प्राण व्यंजन निम्न में से कौन सा नहीं है। तो देखिए इसका राइट आंसर आपको मिलने वाला है ऑप्शन नंबर डी, छह नहीं है। अभी इसकी डिटेल डिस्कस भी करेंगे। देखिए तब तक देखिए 312 पे पूछा गया है हिंदी वर्णमाला में कौन से वर्ग के व्यंजन अल्प प्राण होते हैं।
अल्प प्राण कौन से वर्ग के व्यंजन होते हैं? तो अल्प प्राण के जो व्यंजन होते हैं दोस्तों वह होते हैं पहला, तीसरा और पांचवा वर्ग। पहला, तीसरा और पांचवा वर्ग अल्प प्राण होते हैं। चलेंगे अगले क्वेश्चन पे। देखिए 313 से लेकर 300 यहां पर 17 तक। देखिए दोस्तों ये आपके सामने है, ये वर्ण आपके सामने दिए हैं, पहला, दूसरा, तीसरा, चौथा और पांचवा। अभी आपने पीछे देखा जो पूछा था यहां पर कौन सा अल्प प्राण, तो पहला, तीसरा, पांचवा ये होते हैं अल्प प्राण। पहला, तीसरा और पांचवा, यानी क, च, ट, थ, प, ये क्या है? अल्प प्राण है। ग, ज, ड, द, ब अल्प प्राण है। तो यहां पर ये हो गया है। देखिए क्वेश्चन नंबर 314 है, प्रत्येक वर्ग का दूसरा और चौथा व्यंजन कहलाता है। प्रत्येक वर्ग का दूसरा और चौथा व्यंजन, तो देखिए दोस्तों कौन सा बचा है, ये आ गया है अल्प, ये आ गया है अल्प और ये आ गया है लास्ट वाला भी अल्प। अब देखिए दूसरा और चौथा बचा है तो इसे कहते हैं महामे। ऑप्शन नंबर यहां पर होगा डी, यहां पर सही होगा। और चौथा भी कौन सा होगा, महा ही होगा। तो यहां पर आ चुके हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं, 315 है। पूछा गया है दोस्तों प्रत्येक पद का पहला व दूसरा पद होता है। प्रत्येक पद का पहला व दूसरा पद होता है। तो दोस्तों इसका राइट आंसर जो आपको मिलेगा यह मिलेगा ऑप्शन ए, अघोष होता है। जब हमारे जो वर्ण उच्चारित होते हो और इनमें किसी भी स्वरतंत्र या इनमें किसी भी प्रकार का कंपन ना हो तो अघोष होता है। और देखिए दोस्तों प्रत्येक वर्ग का पहला और दूसरा पद यानी यहां से लेकर यानी यहां तक क्या आएगा, ये अघोष आएगा। पूछा जाएगा क ख च छ ट थ त थ प फ, ये क्या है, अघोष वर्ण है। क्वेश्चन नंबर 316, प्रत्येक वर्ग का तीसरा, चौथा और पांचवा वर्ण होता है। अब देखिए तीसरा, चौथा, पांचवा वर्ण कौन सा होता है, तो राइट आंसर है दोस्तों यहां पर घोष। कंफ्यूज मत करना, घोष कहें सघोष कहें दोनों बातें की है। तो right answer option number A. तो यहां से लेकर यहां तक दोस्तों क्या होगा, ये होंगे सघोष। तो यहां पर मिल गया है आंसर अघोष सघोष, क्लियर हो चुका है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं, क्वेश्चन नंबर 317 पूछा गया है सघोष व महाप्राण का उदाहरण कौन सा है। तो सघोष भी है और महाप्राण भी है, कौन सा ये होगा? तो दोस्तों राइट आंसर है ऑप्शन नंबर डी, हाँ यहां पर सही है। अब यहां पर देखिए और सारे के सारे जितने भी क्वेश्चन अभी तक बने हैं वो सारे कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाएंगे। य, र, ला, वा ये अल्प होते हैं और सघोष होते हैं। श, श, स ये महाप्राण होते हैं और अघोष होते हैं। और जो यहां पर दोस्तों ये हा वाला है ना, ये महाप्राण भी होता है और सघोष होता है। इस चीज का ध्यान रखिएगा। यहां पर ये थोड़ा जो है ना, हाँ ये अपवाद आ गया है, इसलिए यहां पर से इसे हटा दिया है और अलग से लिख दिया है। तो क्वेश्चन नंबर 314 से लेकर 317 तक।
तो यहां तक ये हो गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलेंगे, क्वेश्चन नंबर 318 से लेकर 320 तक। लिपि चिन्हों के क्रमबद्ध समूह को कहते हैं। तो 318 का राइट आंसर है दोस्तों ऑप्शन नंबर डी, वर्णमाला कहते हैं। क्रमबद्ध कहें या व्यवस्थित क्रम कहें, वर्णमाला यहां पर सही होगा। क्वेश्चन नंबर 319, वर्ण क्या है? देखिए दोस्तों वर्ण क्या है, यह भाषा की सबसे छोटी इकाई होती है, तो ऑप्शन नंबर बी यहां पर सही है। चलेंगे अगले क्वेश्चन पे 320 है। देखिए दोस्तों पूछा है संयुक्त व्यंजनों को छोड़कर हिंदी में लेखन के आधार पर वर्णों की संख्या कितनी है? क्वेश्चन नंबर 320 है और राइट आंसर यहां पर, तो दोस्तों राइट आंसर यहां पर आपको मिलेगा 48। आपने देखा था ना कि टोटल 52 वर्ण होते हैं और 52 में से जो संयुक्त व्यंजन जो 4 होते हैं, अगर इसे हटा दें, माइनस कर दें तो कितना आएगा? 48 यहां पर सही आएगा। चलेंगे अगले क्वेश्चन पे। क्वेश्चन नंबर यहां पर देखिए 321 से लेकर 323, हिंदी में ध्वनियां ध्वनियां कितनी प्रकार की होती है? तो ध्वनि कितनी प्रकार की होती है हिंदी में, ये देखना है। तो देखिए दोस्तों यहां पर ऑप्शन के अनुसार देखना है और राइट आंसर आपको मिलेगा। वैसे अगर बात करें ना ध्वनि, ये वर्ण की बात करें सिंपली, तो दो प्रकार की होती है, स्वर ध्वनियां और व्यंजन ध्वनियां, तो दो यहां पर सही होगा। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, पूछा है 322 पे है कि स्वर कहते हैं। तो दोस्तों स्वर किसे कहते हैं ये यहां पर देखना है और सही आंसर की बात करें तो यहां पर दोस्तों सही आंसर ये होगा कि जिनका उच्चारण बिना अवरोध के होता है, यानी जो स्वतंत्र रूप से उत्पन्न होते हैं जो वर्ण, उन्हें कहते हैं हम क्या, स्वर कहते हैं। तो ऑप्शन सी यहां पर दोस्तों सही होगा। चलेंगे अगले क्वेश्चन पे 323 से। अब देखिए पूछा है जो ए है ये कौन सा स्वर है, ह्रस्व है, मूल है, दीर्घ है या इनमें से कोई भी नहीं है। तो ए कौन सा स्वर होगा? तो देखिए दोस्तों ए कौन सा स्वर होगा, तो ए होता है दोस्तों यहां पर आपको मिलने वाला है, तो जी हां दोस्तों ये मिलेगा दीर्घ स्वर मिलेगा। कौन सा मिलेगा? दीर्घ स्वर मिलेगा। ह्रस्व स्वर या मूल स्वर दोस्तों हमने अभी पढ़ा था, ये चार होते हैं और चार कौन से होते हैं? आ, ई, उ और री। आ, ई, उ और री, ये होते हैं चार मूल शब्द, इन्हें ही ह्रस्व स्वर कहते हैं। तो जितने बचे वो दीर्घ स्वर के अंतर्गत। चलेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन पे। देखिए 324 से लेकर 326 तक, और पूछा है 324 में प्लुत स्वर कौन सा होता है। तो देखिए दोस्तों प्लुत स्वर आपको देखना है, ऑप्शन के अनुसार आपको बताना है। देखिए आपने ये चीज देखा होगा ना, ऐसे ऐसा साइन होता है, तो वैसे अगर बात करें प्रश्न के अनुसार तो बी यहां पर सही होगा, ओम ये सही होगा।
है ना। और क्वेश्चन नंबर 325 है कि जीवा के आधार पर स्वर कितने प्रकार के होते हैं। जीवा के आधार पर देखिए दोस्तों, जीवा के आधार पर आपको बताना है। पहले आपने होस्टों की जो ओंठ है या ओष्ठ है उनके आधार पर देखा था, वह थे दो, वृत्तमुखी अवृत्तमुखी। अब पूछा है जीवा के आधार पर, तो राइट आंसर है दोस्तों ऑप्शन ए, तीन यहां पर सही है। और तीन कौन कौन से हैं? पहला है अग्र, दूसरा है मध्य, तीसरा है पश्च। ई ई ए आई ये आएंगे अग्र में, अ ये आएगा मध्य में, और पश्च की बात करें जो बच जाए वो पश्च के अंतर्गत आएगा। तो ठीक है, ई ई ए आई अ मध्य। चलेंगे अगले क्वेश्चन पे 326 से, और पूछा है कि निम्न में से किस में री स्वर नहीं है। तो किस में नहीं है री स्वर? तो दोस्तों री स्वर की बात करें तो कृपा, री, कृष्णा, क्री, दृष्टि, द्री और रिवाज दोस्तों यहाँ पे रा आ गया है, है ना। तो यहाँ पर ये देखिए, ये यहाँ पर क्या है कि ऑप्शन डी यहाँ पर सही होगा। चलेंगे अगले क्वेश्चन पे। देखिए क्वेश्चन नंबर यहां पर है, देखिए 327 से लेकर 329। अब है कौन सा विकल्प शुद्ध है। देखिए दोस्तों शुद्ध विकल्प कौन सा है ये आपको देखना है। तो क्वेश्चन नंबर 327 और राइट आंसर है दोस्तों। देखिए दोस्तों कॉन्सेप्ट एक बार यहां पर दो मिनट के लिए जरा हल्का सा दिमाग दोस्तों यहां पर दीजिए, और कौन सा विकल्प शुद्ध है तो राइट आंसर ए होगा, सात दंत्य होगा। याद कीजिए दोस्तों, आपको मालूम है ना, य र ला व श श श ह, ये इसका कर्म होता है। अब देखिए इसे, सबसे पहला वाला आएगा किसके अंतर्गत, तालव्य के अंतर्गत। ये देखिए य श तालव्य के अंतर्गत, र श मूर्ध के अंतर्गत, और ला श की बात करें तो ये दंत के अंतर्गत, तालव्य मूर्ध्य दंत्य। या आप ऐसे याद करो T M D, T M D, ऐसे में याद कर सकते हो। ये आपको कर्म याद हो जाएंगे जो नीचे वाले हैं। फिर देखिए दोस्तों एक बचता है यहां पर दंतोष्ट, क्या है दंतोष्ट। और इसके अलावा दोस्तों जो ये वाह है ना, इसके अलावा यह भी आता है फा और नीचे नुक्ता। ध्यान रखिएगा नुक्ता लगाना जरूरी है, वो दंतोष्ट के अंतर्गत आते हैं। व और फ ये दंतोष्ट के अंतर्गत, और जो हा है दोस्तों ये काकल्य वर्ण होता है, इसे स्वर यंत्र भी कहते हैं। तो यहां पर यह कॉन्सेप्ट क्लियर हो गया है। चलेंगे अगले क्वेश्चन पे, क्वेश्चन नंबर 328। तो देखिए शाह मूर्धन्य स्थान है नहीं, जो ये वाला शाह है ना इसका स्थान तालव्य है, और यहां पर जो ये सा है इसका स्थान मूर्ध है। तो यहां पर ये थोड़ा आगे पीछे हो गए हैं। चलेंगे अगले क्वेश्चन पे। यहां पर देखिए क्वेश्चन 300, ई ई का उच्चारण स्थान कौन सा है? ई ई का, ई ई का। तो दोस्तों ई ई का उच्चारण स्थान बताइएगा। तो जी हाँ दोस्तों, ये होगा ऑप्शन बी, तालव्य सही है। अब जरा फिर से देखिए, तालव्य, तालव्य में क्या आता है? ई ई, च वर्ग और या शा। देखिए सबसे पहले तालव्य में यासा तो आ गया है ना, इसके अलावा ई ई, च वर्ग और या शा, तालव्य ये हो गया है। क्वेश्चन नंबर तीन सौ उनतीस है, अ आ का उच्चारण स्थान कौन सा है? अ आ का उच्चारण स्थान कौन सा है? तो बिल्कुल दोस्तों ऑप्शन नंबर ए सही है, कंठ यहाँ पे सही है। और कंठ के अंतर्गत अ आ का वर्ग और विसर्ग ये सभी किसके अंतर्गत आते हैं? कंठ के अंतर्गत आते हैं। तो दोस्तों यहाँ पर तीन सौ उनतीस हो गया है। सभी क्वेश्चन आई होप आपने अभी तक सही किए होंगे। क्वेश्चन नंबर 330 से बढ़ेंगे, 333 तक बढ़ेंगे। ता वर्ग का और ला शा का उच्चारण स्थान कौन सा है? देखिए दोस्तों सभी क्वेश्चन करवा रहा हूं जो पूछे जा सकते हैं। देखिए त वर्ग का और ला का शा का उच्चारण स्थान, तो ता की बात करें दोस्तों तो ये दंत आएगा, त द तंत, दंत यहां पर सही होगा। और ए आई की बात करें तो कंठ तालव्य यहां पर सही होगा। देखिए दोस्तों ए आई का उच्चारण स्थान कंठ तालव्य, ओ औ का, ओ औ का उच्चारण स्थान क्या होगा? तो पहले कंठ तालव्य था, अब दूसरा दोस्तों यहां पर होगा कंठ ओष्ठ। ए आई कंठ तालव्य, ओ औ कंठ ओष्ठ, और व का उच्चारण स्थान है दोस्तों दंतोष्ठ। ठीक है, दंतोष्ठ। तो दंत धन ओष्ठ यहां पर अभी हमने पीछे भी देखा था शायद, ये दंत प्लस ओष्ठ का। और एक चीज दोस्तों, एक कॉन्सेप्ट अभी बताया था कि दंतोष्ठ में एक शब्द और भी आता है, वो आता है फ, लेकिन नुक्ता वाला फा, ध्यान रखिएगा ये सिंपल वाला फा नहीं आता है, ये ये फा ओष्ठ के अंतर्गत आता है। जो ये वाला फा आता है ये दंतोष्ठ के अंतर्गत आता है, दंत प्लस उष्ठ के अंतर्गत आता है। चलेंगे अगले क्वेश्चन पे। क्वेश्चन नंबर यहां पर देखिए, क्वेश्चन नंबर यहां पर देखिए, असंगत का चयन करना है। देखिए असंगत का चयन करना है और आपके लिए हिंट भी दे दी है और आंसर आपको देना है। तो देखिए दोस्तों इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर, जी हाँ ऑप्शन नंबर डी है, विकसित स्वर नहीं है। देखिए ताड़न जात व्यंजन, उच्छिप्त व्यंजन, द्विगुण व्यंजन, मतलब एक ही है, नाम अनेक पर काम एक, व्यक्ति एक है नाम अनेक है, तो इन सभी को कहते हैं दोस्तों। और ये हैं यहाँ पर आप देख रहे होंगे डा के नीचे थोड़ा सा बिंदु हो गया है ना, ढा, तो एक नुक्ता नुक्ता नीचे आता है इनका। तो ये आते हैं उच्छिप्त व्यंजन, द्विगुण व्यंजन या ताड़न जात व्यंजन, एक ही नाम है इनका। अब देखिए यहाँ पर जो विकसित स्वर है, विकसित स्वर कहें या अनुनासिक कहें या चंद्र बिंदु कहें, ये अलग नाम है। चलेंगे अगले क्वेश्चन पे, 335 336, अयोगवाह वर्णों की संख्या कितनी होती है? अयोगवाह वर्णों की संख्या तो दो होती है दोस्तों, ऑप्शन यहां पर ए सही होगा। ठीक है, अंक और आहा यहां पर होता है।
स्पर्श व्यंजन और वर्गीय व्यंजन की संख्या कितनी होती है? तो दोस्तों यहां पर ध्यान रखिएगा, इसकी संख्या होती है ऑप्शन बी 25 होती है। और यहीं पर एक चीज और भी पूछ लेता है, स्पृष्ट व्यंजन। तो स्पृष्ट व्यंजन भी दोस्तों ये स्पर्श व्यंजन या वर्गीय व्यंजन ही होता है, कई बार नाम चेंज होकर आ जाता है। चलेंगे अगले क्वेश्चन पर, 337 से लेकर 340 तक पूछा है दोस्तों वर्त्स्य व्यंजन कौन सा है? तो वर्त्स्य व्यंजन कौन सा है? देखिए वर्त्स्य का मतलब क्या हो गया, तो देखिए दोस्तों वर्त्स्य का व्यंजन आपको देखना है, वर्त्स्य व्यंजन कौन सा है। तो राइट आंसर है दोस्तों यहां पर ना। कौन सा है? ना। देखिए दोस्तों वैसे वर्त्स्य की बात करते हैं तो चार यहां पर जुड़े जाते हैं वर्त्स्य व्यंजन के अंतर्गत, श, ज, र, ल। तो आप ऐसे ध्यान रखिए सजरल, सजरल आप एक, एक शब्द बोलिए सजरल, तो ये होते हैं वर्षरल व्यंजन। इसके अलावा दोस्तों ना को भी कई बार गिना जाता है वर्त्स्य व्यंजन के अंतर्गत, इसलिए ध्यान रखिएगा। तो सजरल तो आपको ध्यान रखना है, जा नहीं है, जा के नीचे ये बिंदी है, ध्यान रखिएगा, सजरल नुक्ता है यहां पर, सजरल। चलेंगे अगले क्वेश्चन पे, 338 पूछा है प्रसन्नता, प्रफुल्ल आदि में कौन सी ध्वनि है? तो दोस्तों देख रहे होंगे ना, प्रसन्न न न, प्रफुल्ल ल ल, दो शब्द जुड़ रहे हैं, तो यहां पर होगा, यहां पर होगा, एक जिनसे स्वर जुड़ रहे हैं तो यहां व्यंजन जुड़ रहे हैं, तो मतलब युग्मक ध्वनि यहां पर है। तीन सौ उनचालीस संयुक्त संपृक्त युग्मक, तो देखिए दोस्तों यहां पर थोड़ा अलग आगे ना, एक जैसे नहीं है, तो ये आएगा दोस्तों, ध्यान रखिएगा संपृक्त व्यंजन। और प्राण घ्राण कलांत, तो ये आता है दोस्तों संयुक्त व्यंजन के अंतर्गत। तो क्वेश्चन नंबर यहां पर हो गया 340 तक हो गया है, 343 तक देखते हैं। वह वर्ण जिसके उच्चारण करने में स्वर तंत्रियों का कंपन ना हो, कंपन ना हो तो कौन सा होगा? तो जी हाँ अघोष होगा। देखिए दोस्तों ये थोड़ा गलत लग गया है, स्वर तंत्रियों में कंपन ना हो, जब नहीं होगा इसका मतलब अघोष, जहां पर घोष ही ना हो, ये गलत है ए वाला, ये सी सही होगा, यहां पर अघोष। छ का उच्चारण स्थान कौन सा है? छ का, तो ऊर्ध्वा कंठ यहां पर सही होगा। इसे तोड़ दीजिए और फिर अलग-अलग देखिए कि कौन किस वर्ग के अंतर्गत आता है। तो यहीं पर ये हो गया है। ऐसा ही यहां पर त्रा का आपका देखना है, तो त्रा का उच्चारण स्थान कहां से होगा दोस्तों बताइएगा। ता का उच्चारण स्थान, तो ता का उच्चारण स्थान दंत से होता है, तो यहां से दोस्तों आप निकाल सकते हो, दंत वगैरह से आप निकाल सकते हो। चलेंगे अगले क्वेश्चन पे, अंतःस्थ व्यंजन की संख्या कितनी होती है? तो दोस्तों अंतःस्थ व्यंजन की संख्या होती है चार। चार कौन कौन से होते हैं? जी हाँ ये होते हैं य र लावा, य र लावा अंतःस्थ व्यंजन। ऊष्म व्यंजन की संख्या बताइएगा, कौन सा नहीं है या निम्न में से ऊष्म व्यंजन कौन सा है ये देखना है।
तो देखिए दोस्तों राइट आंसर आएगा ह ऑप्शन, यानी आप देखोगे श श श ह, ये क्या आते हैं, ये ऊष्म व्यंजन के आते हैं। और एक ट्रिक आपको बताई थी अभी, टी एम डी, तालव्य मूर्धव्य दंत दष्टव्य दंतव्य, यानी तालव्य फिर मूर्धन्य, मूर्धन्य और फिर सा वाला दंतष्ट, है ना, हा को छोड़ दिए, ये कंठ के उसके अंतर्गत आता है, काकले वर्ण के अंतर्गत। तो इनका क्रम भी आपको याद हो जाएगा, है ना। इसके लिए भी यही था, T M D, T M D, तालव्य मूर्धन्य दंतष्ट दंतव्य। क्वेश्चन नंबर 346 है, स्पर्श संघर्षी व्यंजन है, स्पर्श संघर्षी व्यंजन है। तो दोस्तों स्पर्श संघर्षी जो व्यंजन है वो झा है। ये चार होते हैं, च छ ज झ, च छ ज झ, ये होते हैं स्पर्शी व्यंजन। चलेंगे अगले क्वेश्चन पे और यहां पर पूछा गया है, देखिए 347 और 348 सही सुमेलित थे कौन सा? तो दोस्तों सही सुमेलित जो आपको मिलेगा वो मिलेगा ऑप्शन बी, यानी अर्धस्वर या और वह होता है। देखिए लुंठित, लुंठित देखिए दोस्तों, लुंठित की बात करते हैं, ला नहीं होता है, ये रा होता है, और पार्श्विक रा नहीं होता है, ये क्या होता है, ला होता है। देखिए दोस्तों लुंठित की बात करते हैं तो जैसे आप रा बोलोगे ना, तो आप जब जैसे रा बोलोगे तो आपकी जो यहाँ पर जीवा होगी ना, ये ऊपर की ओर मुड़कर जैसे बेलन घूमती है वैसे घूमती है, तो लुंठित होती है, है ना। और पार्श्विक में क्या होती है कि जब आप ला बोलोगे तो हवा आपके जीभ के साइड से निकलने की कोशिश करती है, तो ये होता है पार्श्विक में ला आएगा, लुंठित में रा आएगा, अर्धस्वर या और वाह होता है। और उच्छित, ताड़नजात और विकसित व्यंजन अभी आपने देखा था, वो कौन सा था, ड और ड़। चलेंगे अगले क्वेश्चन पे। लुंठित वर्ण कौन सा है, आंसर मिल गया है, ऑप्शन नंबर यहां पर सी होगा, यानी ये है। चलेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन पे और देखें दोस्तों दो क्वेश्चन बचे हैं। संयुक्ताक्षर कुल कितने वर्णों का मेल होता है, संयुक्ताक्षर कुल कितने वर्णों का मेल होता है? तो देखिए दोस्तों सटीक आंसर की बात करें तो इसका होगा ऑप्शन बी। क्यों होगा, देखिए कुल कितने वर्ण होते हैं। अब देखिए दोस्तों स्वर भी व्यंजन भी ये सभी वर्ण होते हैं ना। अगर जैसे एग्जांपल की बात करते हैं, हम छा की बात करते हैं, देखिए यहाँ यहाँ पर हम छा की बात कर लेते हैं या यहाँ की बात कर लेते हैं, चलो ज्ञा की बात करते हैं, तो ये बनता है ज धन य धन आ, तो तीन आए ना, एक दो और तीन, तो तीन वर्ण यहां पर बने हैं, इसलिए संयुक्ताक्षर में तीन वर्ण होते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है देखिए 350 और पूछा है कि नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए 350 है कि हिंदी शब्दकोश में छा का स्थान किस वर्ण के बाद आता है। तो इसका दोस्तों आंसर देखना है और सही जो आंसर है इसका ये आएगा ऑप्शन नंबर बी, यानी का यहां पर सही है, ऑप्शन बी यहां पर सही है। देखिए दोस्तों एक चीज देखिए, यहां पर कुछ कर्म वाला आता है। देखिए एक चीज ध्यान रखिएगा, हिंदी शब्दकोश कर्म जो बहुत से स्टूडेंट गलत कर सकते हैं, हिंदी शब्दकोश कर्म अगर आपको यहां पर यहां से रिलेटेड कुछ प्रश्न पूछा जाता है, जैसे आपको पूछा जाएगा, देखिए दोस्तों पूछा जाता है, जैसे आपको पूछा जाएगा कि छा का उच्चारण स्थान हिंदी शब्दकोश में किसके, किसके पहले आता है, किसके बाद आता है। तो देखिए दोस्तों अगर आपको पूछूं जो छा का उच्चारण स्थान है ये हिंदी शब्दकोश में किसके बाद आए, किसके, किसके पहले आएगा, तो आपको ध्यान रखना है खा के पहले आएगा, का के, का के बाद आएगा और खा के पहले आएगा। ऐसा दोस्तों अभी एक चीज देखिए, सबसे पहले एक कॉन्सेप्ट समझिए। देखिए जब हम बोलते हैं ना आ आ, जो हमारे स्वर होते हैं आ आ ई ई, लेकिन हिंदी शब्दकोश में जो हिंदी शब्दकोश कर्म होता है सबसे पहला जो यहां पर वर्ण आता है वो आता है अंक, फिर आता है दोस्तों यहां पर आ, और फिर यहां अंक आ, और फिर यहां पर आहा। तो देखिए दोस्तों पूछा जाएगा आपको यहां से शुरुआत में आपको ऐसा पूछा जाएगा कि निम्नलिखित में से सबसे हिंदी शब्दकोश में प्रथम अंक कौन सा है, प्रथम वर्ण कौन सा है या प्रथम स्वर कौन सा है, और ये चार आपको ऑप्शन में दे देंगे और आप लिखोगे कि आ सबसे पहला है, जो कि आपका गलत हो जाएगा, क्योंकि हिंदी शब्दकोश में सबसे पहले अंक आएगा, फिर आ और फिर अह, और फिर उसके बाद आ आ ई ई उ ओ ए आई री ए आई, मतलब ये जो आपका कर्म आता है ये आता है। तो यहां तक तो ये हो गया है। अब देखिए दोस्तों दूसरा जो कंफ्यूज करता है स्टूडेंट को वो कहां पर करेगा। दूसरा दोस्तों आपको कंफ्यूज ये छा वाला करता है, पूछा जाता है जो यहां पर देखिए एक यहां पर त्रा वाला भी आता है, त्रा वाला, तो त्रा में पूछा जाता है कि त्रा का जो शब्दकोश में कर्म आता है वो कब आता है, तो त के बाद ध्यान रखिएगा, ता के बाद आता है यहां पर त्रा का कर्म, तो इस चीज को ध्यान रखिएगा। छा का आपने देख लिया है, छा का जो यहां पर जो कर्म आता है वो का के बाद आता है और खा से पहले आता है, का के बाद आएगा, खा से पहले आएगा। तो ध्यान रखिएगा दोस्तों ऐसा आपको पूछा जाएगा, तो इस चीज को ध्यान रखिएगा, ये कॉन्सेप्ट है। सबसे पहले अंक, फिर आहा, अंक अ, फिर आहा, फिर आ आ इ ई उ, ये इनका कर्म होता है। हिंदी शब्दकोश का सही कर्म यह है। और हिंदी शब्दकोश में ऐसा आता है जैसे का, फिर यहां पर आता है छा, फिर यहां पर आएगा खा, और फिर यहां पर आएगा गा, और फिर घ, और रा, मतलब ये क्रम बनता है इसका। तो देखिए दोस्तों यहाँ पर ये क्रम बनेगा, शायद कुछ कंफ्यूज लगेगा आपको, लेकिन कॉन्सेप्ट समझना कि आ आ पहले नहीं आता है हिंदी शब्दकोश में, पहले अंक आता है, फिर अह आता है, फिर आहा आता है, फिर आ आ ई आएगा, ये इसका सही क्रम होता है। और यही पूछा जाता है कि छा का छा किस वर्ण के बाद आता है हिंदी शब्दकोश में, तो छा की बात करें तो का के बाद आएगा, और यहीं पर त्रा की बात करें तो ता के बाद आएगा। इस चीज का ध्यान रखिएगा, यही अक्सर पूछे जाते हैं। और श्रा की बात करते हैं, श्रा वाली, तो ये श्रा के बाद आएगा। तो ऐसे चीजें दोस्तों ध्यान रखिएगा, यही आपको पूछी जाती है कंफ्यूज करने के लिए। तो ये वाला पार्ट हमारा कंप्लीट है, पचास एमसीक्यूज कर लिए हैं। नेक्स्ट क्लास में पचास पर्यायवाची शब्द जो हमारे सिलेबस में है उसके अनुसार करेंगे। तो दोस्तों यहाँ पर इतना ही रहेगा। और, और एक चीज बता देता हूँ, इसकी pdf दोस्तों आज आप रात को ग्यारह, नौ बजे से लेकर ग्यारह बजे तक या बारह बजे तक आप डाउनलोड कर सकते हो। इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन से आप कर सकते हो, यहाँ पर आपको मिल जाएगी। ध्यान रखिएगा दोस्तों, pdf हम प्रोवाइड कराते हैं लेकिन केवल एक दिन के लिए रखते हैं। अगर कोई स्टूडेंट अपलोड करना, डाउनलोड करना चाहता है तो आज अपलोड, आज डाउनलोड कर सकता है। वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगी। रात नौ पी एम से लेकर और ग्यारह या बारह पी एम तक, चलो सुबह तक भी हम रख लेंगे, नौ पी एम से लेकर ग्यारह या बारह सुबह तक भी रख लेंगे, सुबह नौ बजे तक। तो इस बीच में आप pdf अगर आप डाउनलोड करना चाहते हो तो कर सकते हो। तो देखिए दोस्तों यहाँ पर इतना ही है, मिलेंगे आपको फिर नई वीडियो में। धन्यवाद, जय हिंद, जय उत्तराखंड। और इसे हम जल्द से जल्द कंप्लीट करने की कोशिश करेंगे। ये संज्ञा सर्वनाम जो हमारे पास है पचास पचास का सेट, अगर आपका सपोर्ट रहा तो। फिलहाल यहाँ पर इतना ही है, मिलेंगे आपको नई वीडियो में। धन्यवाद, जय हिंद, जय उत्तराखंड और जय देवभूमि।